अक्सर आपको कभी-कभी आश्चर्य होता होगा और कभी-कभी तो गुस्सा भी आता होगा। आश्चर्य आपको तब आता होगा जब आपने तो सब्जी बनाते समय सही मात्रा में मिर्च डाली थी, मगर जब चखा तो सब्जी ज़रा सी भी तीखी नहीं लगी। आपने सब्जी में हल्दी भी सही मात्रा में डाली थी, मगर पकने के बाद सब्जी में वो रंग और टेक्सचर ही नहीं था जो आप चाहते हैं। ज़रा ठहरिए, कहीं ऐसा तो नहीं आपने बाज़ार से जो मसाले खरीदे थे उसमें मिलावट हो। बिल्कुल होंगे। नमस्कार, INDIA NEWS HEALTH में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बाज़ार में इन दिनों धड़ल्ले से मिलावटी मसाले बिक रहे हैं, जो ना सिर्फ नकली है बल्कि सेहत के लिए भी बेहद खतरनाक है। बिल्कुल धीमा जहर घोल रहा है हमारे शरीर में ये मिलावटी मसाले। अब बड़ा सवाल ये है, हम कैसे पहचानेंगे कि मसाले में मिलावट है या नहीं? बिल्कुल आसान है। इस वीडियो में हम आपको बहुत आसान तरीके से बताएंगे कैसे घर बैठे आप कर सकते हैं मसालों में मिलावट की जांच। आइए वीडियो देखते हैं। बाजार में मिलावट का घोर धंधा बहुत तेज़ी से अपना पांव पसार रहा है। हम बाजार से खरीद कर जो मसाले घर लाते हैं उसमें मिलावट है कि नहीं, इसकी जांच हम आप घर में भी कर सकते हैं। अब ज़रा लाल मिर्च पाउडर को ही देख लीजिए। इसमें आर्टिफिशियल रंग, सिंथेटिक डाई, डिटर्जेंट और ईंट का पाउडर तक मिलाया जाने लगा है। इसमें मिलावट है या नहीं, इसे टेस्ट करने के लिए सबसे पहले एक गिलास पानी लें, फिर पानी के गिलास में एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर मिलाएं। अगर लाल मिर्च पाउडर से मिलावट होगी तो फ़ौरन पानी का रंग बदल जाएगा। आप चाहें तो अपने हाथ में थोड़ा लाल मिर्च पाउडर लेकर उस पर कुछ बूंद पानी डालकर भी टेस्ट कर सकते हैं। पाउडर को हथेली पर रगड़ें। अगर उसमें डिटर्जेंट का मिक्सचर होगा और हाथ में झाग नज़र आए। इसके अलावा एक और टेस्ट कर सकते हैं। पहले एक गिलास पानी लें और उसमें लाल मिर्च की पाउडर डालकर पाँच मिनट छोड़ दें। अगर ग्लास के नीचे लाल रंग का कण या भूसा जमा हो जाता है तो लाल मिर्च मिलावटी है। इसी तरह आप घर में हल्दी में भी मिलावट की जांच कर सकते हैं। हल्दी में आमतौर पर सिंथेटिक डाई, चॉक पाउडर, रंग या केमिकल मिलाए जाते हैं। इनकी जांच के लिए ग्लास में हल्का गर्म पानी लें और उसमें एक चम्मच हल्दी मिलाएं। अगर हल्दी घुल गया और गहरे पीले रंग का नज़र आने लगा तो इसका मतलब है कि वह मिलावटी है। शुद्ध हल्दी पानी में घुलते ही फीके रंग का नज़र आएगा और ग्लास में नीचे जम जाएगा। देख लिया ना, मुनाफाखोर किस तरह अपने फ़ायदे के लिए हमारे सेहत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, हमें खाने के साथ धीमा जहर दे रहे हैं। अलर्ट हो जाइए। अब आप जब भी बाज़ार में मसाले खरीद कर लाएं तो घर पर ज़रूर टेस्ट कर लें। अगर टेस्ट में मिलावट मिले तो दुकानदार की शिकायत ज़रूर करें। अगर आपको मिलावटी मसालों की पहचान।
घर पे ही करनी आ गई है? तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही हेल्थी टिप्स के लिए बने रहिए INDIA NEWS HEALTH के साथ।